लग उनको देख कर के उनकी हंसी, उनकी मुस्कुराहट देख कर के ऐसा लगता है कोई अपना दिल से हंस रहा है, कसम वो चीज़ मैं आपको बता नहीं सकता शब्दों मैं स्कूल में भी राधा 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 माला ले करके सारे टीचर्स मुझे बोलते हैं।
जी जी जी। जीवन में कोई
तो आप जप नहीं करेंगे ना, आपको नाम की महिमा का कोई पता नहीं चलेगा।
कोई नियम नहीं, कुछ नहीं, बस नाम नाम जपते रहो, उसी से सब उद्धार होगा। कुछ नहीं करना है, सिर्फ लेकिन नाम जप करना है।
संसार से लेना देना राधा राधा राधा, जब भी सुबह खड़े होके राधा, मन में भी राधा राधा, ऑटो चला रहे राधा राधा।
तो
सीखा हमने महाराज जी से कि जीवन में चाहे कैसे भी उतार चढ़ाव आए, आपको हमेशा सक्षम रह के खड़ा होना है हर परिस्थिति में, चाहे कुछ भी हो, आपको हिम्मत नहीं हारनी है।
जी। जी।
तो मैं राधा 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 बस ये करने शुरू कर दिया मैंने।
राधे राधे जी।
जी जय श्री राधे।
राधे, कहाँ से आए
जी मैं टूडला से आया हूँ।
आप?
जी जिला एटा से।
क्या करते हैं आप?
जी मैं डॉक्टर हूँ, चिकित्सक हूँ।
आप?
जी मैं टीचर हूँ और स्टूडेंट दोनों हूँ।
तो आ, कितने महीने से महाराज जी का सत्संग सुन रहे हैं आप?
जी मैं छः महीने से महाराज जी का सत्संग सुन रहा हूँ।
अराउंड छः महीने से महाराज जी का कंटिन्यूसली महाराज जी को फॉलो कर रहे हैं।
जी जी।
तो लाइफ में महाराज जी के सत्संग के प्रभाव से आ, कुछ चेंजेस आए आपके?
लाइफ पे चेंजेस क्या, लाइफ का हमें जीवन का अपना उद्देश्य पता चल गया कि हमारे जीवन का उद्देश्य क्या है।
जी।
हमारे जीवन अभी तक तो हमें ऐसा लग रहा था कि जीवन में कुछ है ही नहीं। महाराज जी एक ऐसे हैं जिनको वो देख करके ऐसा लगता है कि कोई अपना है, अपना कोई है, हम उसको बता नहीं सकते हैं आपको कि हम उसको कैसे बताएं, हम बिल्कुल नहीं बता पाएंगे।
जी जी। जी जी।
एक लग उनको देख कर के उनकी हंसी, उनकी मुस्कुराहट देख कर के ऐसा लगता है कोई अपना दिल से हंस रहा है, कसम वो चीज़ मैं आपको बता नहीं सकता शब्दों से।
जी जी जी। जीवन में कोई अपना है।
जी जी जीवन में ऐसा लगता है कि
तो आपके दिनचर्या में कुछ बदलाव आया है?
हाँ जी बिल्कुल। दिनचर्या में मेरे क्या, जैसे कि मैं बहुत देर तक सोता था, अब मेरा मेरे घर का मेरा सबसे मेरे घर में सब सोते रहते हैं, मैं चार बजे उठ के नाम जप माला करके सुबह चार से पाँच के बीच में मेरी पूरी माला हो जाती है।
जी जी। जी।
पूरा दिन स्कूल में मैं पढ़ाता हूँ बच्चों को, पढ़ाते समय भी फ्री पीरियड मिलता है।
जी। जी।
मैं स्कूल में भी राधा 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 माला ले करके सारे टीचर्स मुझे बोलते हैं कि आप क्या करते रहते हैं सर बैठ करके।
अच्छा। हाँ।
मैं मतलब कहीं भी टाइम मिल रहा है, कुछ भी मिल रहा है, सिर्फ राधा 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 राधा।
जी जी जी।
और जीवन में ऐसा लग रहा है कि सब कुछ वही है, सब कुछ वही है, जीवन भी वही है, प्राण भी वही है।
जी। आपके जीवन में महाराज जी के सत्संग से क्या क्या परिवर्तन आया?
हमारे जीवन में परिवर्तन यह है, जो भी हम अपने मरीजों को देखते हैं, पहले तो एक उद्देश्य था कि पैसा के लिए हम करते, लेकिन जब से महाराज जी का सत्संग सुना है कि उन्होंने बोला कि हर प्राणी में, हर जीव में उनको ही देखो जो आप उन्हें मानते हो।
जी। जी। जी।
उन्होंने कहा कि जितना जो वो श्री जी निभाती हैं इतना कोई नहीं निभाता।
जी बिल्कुल।
तो हमारा एक ख़ास रिश्ता नहीं था, तो हमने कोशिश करी कि वो रिश्ता बनाए लेकिन क्या है कि कुछ अड़चने भी आई, कुछ दिक्कतें भी आई, लेकिन हमने सोचा कि सब वही करा रहे हैं, वही खेल रहे हैं हर रूप में।
जी जी जी। जी।
तो अब हमें जो एक मरीज़ होता है, जो भी होता है, हम कोशिश करते हैं कि उसके दर्द को कम करने की कोशिश करें।
जी जी।
लेकिन जो महाराज जी ने बताया है कि कर्म सबसे बड़ा प्रधान है, कि आप जिस कर्म को करते हो सच्ची शिद्दत से, सच्ची मन से, भावना से, मन लगा के करो। ये नहीं है कि आप कहीं भी मंदिर मस्जिद में माला जप रहे हो तो वो एक दिस इज़ रॉन्ग वे. आप जो भी है नाम जाप वही होता है कि आप हर पेशेंट को कोशिश करो कि उसके दर्द को कम करने की कोशिश। महाराज जी ने बहुत कुछ चेंजेस आए हैं, जैसे हमने बहुत सारी चीज़ें अपने अंदर गुस्सा आता था वो सब चीज़ कंट्रोल करा। हर चीज़ को पहले पेशेंट हमसे कुछ भी बोलता था तो हमें इरिटेट होता था, यार ये क्यों नहीं ठीक हो रहा। तो हम कोशिश करते कि जितना हम भगवान तो है नहीं, हम कोशिश कर रहे हैं उनके द्वारा कि हम वो चीज़ कम से कम करें, चीज़ों उनका दर्द को ठीक करें। लेकिन हमारा इतना चेंजेस आया है कि हमने प्याज लहसुन जितने भी है बुराइयाँ, दूसरों के बारे में गलत सोचना, वो सब चीज़ें हमने ड्रॉप करा है। अब जो भी है, हमने सन दो हज़ार सोलह में महाकुंभ गए थे, तो हमने वहाँ अपने शरीर को सौंप दिया कि जी जब भी हमारा लास्ट समय आएगा, हमारा जो भस्म आरती हम उनको, लेकिन वो तो शरीर सौंपा, लेकिन आत्मा को हम कोशिश करना चाहें कि प्रभु से ये एक क्वेश्चन है कि हम अपनी जो आत्मा है या जो भी सोल होता है, जो लाइफ होती है, उसको हम उनके चरणों में कितना लगा सकते हैं और कैसे लगा सकते हैं कि इस जन्म से ये चीज़ें उद्धार हो, कि हमें दोबारा से वो नहीं भटकना पड़े चीज़ों में।
तो पहली बार महाराज से आप कैसे जुड़े?
जी, मैं यूट्यूब के माध्यम से महाराज से जुड़ा।
अच्छा।
हाँ।
तो महाराज जी की क्या क्या बातें आपको सबसे अच्छी लगी जिसके कारण आप महाराज जी के प्रति इतना आकर्षित हुए?
महाराज जी की सबसे अच्छी बात ये नाम जप, सबसे मेन फोकस वो करते हैं नाम पे।
जी।
नाम में ही सब कुछ है, नाम से ही सब कुछ होना है। जब से नाम जप चालू किया है तब से मतलब कि कुछ कुछ बचा ही नहीं कि जिस चीज़ की मैं कोई शिकायत किसी से कर सकूँ।
जी जी।
अपने आप में मैं खुद में बिजी रहने लगा, मुझे खुद में कॉन्फिडेंस आया कि मैं क्या चीज़ हूँ। मुझे बताया, नाम ने बताया सब कुछ मेरे अंदर क्या है। वो नाम जप से ही सब कुछ होगा। मैं निरंतर जब भी मुझे फ्री टाइम मिलता है मैं नाम जप ही करता हूँ।
जीवन में महाराज से जुड़कर कैसी आनंद की अनुभूति हो रही है आपको?
मैं उसको बता नहीं सकता, अपने शब्दों में तो बिल्कुल नहीं बता सकता, बस उसको महसूस कर सकता हूँ।
जब जब महाराज श्री का सत्संग सुनते हैं, उनको देखते हैं, तो मन अंदर से मन में क्या भाव आता है आपके?
महाराज जी क्या बताऊँ, <laughs> मैं उस चीज़ को नहीं बता सकता बिल्कुल भी। महाराज जी की हंसी, उनका बोलना, उनकी आंखें, मतलब एक तरफ लगता है कि सिर्फ देखते ही रहो उनको, देखते ही रहो कि आंखें उनकी मतलब हट नहीं सकती। साथ साथ राधा रानी के रूप में महाराज जी हमारे पास आए।
राधे राधे जी।
राधे राधे राधे।
कहाँ से आए आप?
जौनपुर यूपी।
आप?
जी कोटा से आया हूँ, राजस्थान से।
अच्छा, अ, क्या करते हैं आप कोटा में?
जी मैं टीचर हूँ, वहाँ पे पढ़ाता हूँ, फिजिक्स पढ़ाता हूँ।
अच्छा अच्छा, आप?
जी मैं पुलिस विभाग कांस्टेबल हूँ, गोरखपुर पोस्टेड है।
अच्छा, तो अ, महाराज जी का सत्संग कितने महीने से सुन रहे हैं आप?
मात्र दो दो महीने से इन्हें हम जाने हैं। मतलब वैसे वीडियो बहुत देखते थे, लेकिन एक दो वीडियो ऐसे आया कि कहाँ हैं हम, ऐसा लगा हम कहाँ थे अब तक, पहले क्यों नहीं मिल गए।
जी। जी। जी जी।
मतलब एकदम पूरा हम रात रात तक इनका वीडियो देखते रहते, जो मिलता उससे बताते, अपने फैमिली में सबको बताएं, बहन को बताएं, उन्हें लेके आए हैं।
अच्छा। अच्छा।
Vrindavan की महिमा इनसे सुने हम जाने, इतना मतलब इतना प्रभावित हुए हैं, मतलब बहुत शांति है अंदर से, बहुत शांति है और बहुत समर्पण है।
जी। जी जी।
और तुलसी, हम डरते थे तुलसी नहीं धारण करना चाहिए, यहाँ आए तो तुलसी धारण किए।
जी।
और राधा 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 दिन रात राधा राधा सोचते हैं, राधा राधा करते रहें। अगर इसी से पार होना, राधा राधा, अपना काम भी करते रहते हैं, अपना ड्यूटी के दौरान भी हम मगन रहते हैं, मस्त रहते हैं अपने में और काम भी करते रहते हैं।
अ, जी जी। जी। तो अ, पिछले दो महीने में आपके जैसे कि अ, दिनचर्या में आपके विचार में क्या क्या बदलाव आ रहे हैं?
बहुत सुकून है, बिना कोई द्वेष नहीं, किसी सबको देख के खुशी मिलती है, किसी से कोई शिकायत नहीं।
जी। जी जी।
पहले बहुत सब लोगों से शिकायत थी, तमाम चीज़ें कि हमें ऐसा हुआ, हम इतने अच्छे हैं फिर भी हमारे साथ ये होता, कोई शिकायत नहीं रहती, किसी से कोई शिकायत नहीं है और बहुत शांति है।
जी। जी जी। जी। अ, आप अ, कितने महीने से सुन रहे हैं महाराज जी का?
जी मैं एक लगभग लगभग एक साल से मैं महाराज जी की वीडियो क्लिप्स और सब चीज़ें देखता रहता हूँ। तो बहुत पहले मतलब एक बार वीडियो क्लिप देखी थी, तब से इंटरेस्ट जागृत हुआ कि हाँ महाराज जी को सुनना चाहिए।
जी। जी।
तो अब तो क्या है कि रात को सोने से पहले मैं महाराज जी के जब तक वीडियो नहीं देखता था तब तक मुझे शांति नहीं मिलती है।
अच्छा।
एंड और ये मैं पहली बार Vrindavan आया हूँ और महाराज से मैं दीक्षा भी लेना चाहता हूँ।
जी जी। जी।
और जन्माष्टमी से क्या कहते हैं, बिल्कुल मैंने सब कुछ जैसे पहले लहसुन प्याज भी खाता था वो सब मैंने छोड़ दिया है। और मतलब जैसे महाराज जी ने बोला है कि अपना संयम से रहना है, सब कुछ रहता है, उस पूरा जो भी है मैं फॉलो कर रहा हूँ।
जी जी। तो आपके जीवन में महाराज जी के सत्संग से क्या परिवर्तन आया जो पहले नहीं था?
हाँ, पहले क्या है कि मतलब लाइक अपने जीवन में काम क्रोध और ये सब चीज़ें थीं, तो वो धीरे धीरे मैं देखता हूँ कि जैसे जैसे मैं राधा नाम जप कर रहा हूँ और श्री हरिवंश नाम जप कर रहा हूँ, तो उससे काफ़ी कुछ मन शांत हुआ है।
जी जी। जी। जी।
हालांकि पूरी तरह शांत नहीं हुआ है, फिर भी काफ़ी कुछ इसमें बदलाव हुआ है।
जी।
तो पहले मतलब मन अशांत रहता था, लेकिन अब क्या है कि वो मन जो है काफ़ी कुछ ठहराव आ चुका है, शांत हो चुका है।
जी। जी।
और मतलब केवल लगता है कि हाँ, मैंने अभी तक जितनी भी ज़िंदगी जी है वो मैंने व्यर्थ कर दी है।
जी।
और अब ऐसा लगता है कि अब मृत्यु कभी भी आ सकती है। ऐसा तो है नहीं कि मैं ये सोच लूँ कि नहीं मैं तो सत्तर साल के या साठ साल तक जीऊँगा, ऐसा कुछ होता नहीं है।
जी जी।
मृत्यु कभी भी आ सकती है। महाराज जी ने बस ये सिखाया है कि आपको हर समय इसके लिए तैयार रहना चाहिए और राधा नाम जप करना चाहिए।
जी जी। तो पहली बार महाराज जी से कैसे जुड़े आप?
महाराज जी तो वीडियो क्लिप के थ्रू, हाँ यूट्यूब के थ्रू, हाँ मतलब वीडियो क्लिप एक फ्लैश हुई थी, तो उसको मैं देखा तो उससे काफ़ी मतलब आकर्षित हुआ।
यूट्यूब। अच्छा तो जी जी।
मुझे ऐसा लगा
तो महाराज जी क्या क्या बातें आपको सबसे अच्छी लगती है जिसके कारण आप महाराज जी के प्रति इतना आकर्षित हुए?
महाराज जी ने जो मेन जो बात कही है वो कहा है कि जप कीजिए।
जी।
जप करेंगे, जब तक आप जप नहीं करेंगे ना, आपको नाम की महिमा का कोई पता नहीं चलेगा।
बिल्कुल।
तो जप करना बहुत ज़रूरी है। और कुछ लोग क्या करते हैं कि मतलब ठीक है मान लेते हैं भगवान को, लेकिन भगवान को मानने से नहीं होता है।
जी जी जी।
भगवान का आपको निरंतर जप करना पड़ेगा। कलयुग में आप जानते हैं कि जप ही एक ऐसी चीज़ है जिससे आप मतलब कर सकते हैं, मतलब इस भवसागर को पार कर सकते हैं।
जी जी जी। जी जी जी।
तो ये महाराज जी से सीखा है, क्योंकि एक बार ऐसे ही मैंने क्लिप देख रहा था तो एक थे, उन्होंने कहा मैं तो राधा नाम का क्या कहते हैं भजन करता हूँ इस तरह से, बोले नहीं जप करते हो नहीं करते हो।
जी जी जी। जी जी जी।
तो उसने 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 क्या कहते हैं उतना प्रॉपर तरीके से आंसर नहीं दिया था।
हाँ हाँ। जी जी जी।
तो मुझे रियलाइज हुआ कि नहीं, केवल ऐसा नहीं कि भजन कर लिया और वो उससे नहीं चलेगा, आपको खुद बैठ के एकांत में जप करना ही पड़ेगा।
बिल्कुल बिल्कुल।
और जप करने से एक बहुत ही मतलब एक अलग ही शांति की अनुभूति होती है।
जी जी।
मतलब इसको आप ऐसे नहीं कह सकते हैं कि नहीं आ, मुझे मतलब अशांति ना, जो पहले अशांति थी वो बिल्कुल ख़त्म हो चुकी है। तो ये इसका फ़ायदा हुआ है।
जी जी जी। तो Vrindavan कब कब आते हैं आप?
Vrindavan में फरवरी में भी आया था एक बार, और उसके बाद अभी आया हूँ।
जी। अच्छा।
बट अभी क्या है कि महाराज जी से दर्शन कल कल भी मैं आया था और आज दोबारा अंदर जाने का मौका मिलेगा।
जी। जी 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 जी।
तो बस ये है कि राधा रानी की प्रेरणा रही और उनकी कृपा रही तो आना चाहूँगा कि बार बार आऊँ।
जी जी जी। जी।
बस वो सब राधा रानी की कृपा पर ही निर्भर करता है, हमारे ऊपर तो निर्भर नहीं करता है।
जी जी जी। जी जी। जैसे कि आपने कहा कि आप पिछले दो महीने से महाराज श्री का सत्संग सुन रहे हैं, तो अ, दो महीने में महाराज जी की सबसे, जब आप पहली बार महाराज जी की वीडियो देखा था तो किन बातों ने आपको इतना आकर्षित किया, महाराज जी के सत्संग सुनने में आपको मजबूर कर दिया?
ये नाम, सिर्फ नाम एक आधार है। मतलब बताते तो सत्संग तमाम बहुत सत्संग सुने हैं, लेकिन ये क्या करें हम, क्या हमें करना क्या है, किससे हमें उद्धार होगा, कोई नियम नहीं, कुछ नहीं, बस नाम नाम जपते रहो, उसी से सब उद्धार होगा।
जी। जी जी। जी। जी।
कुछ नहीं करना है सिर्फ, लेकिन नाम जप करना है।
जी जी।
आप चाहे जैसे भी हो, चाहे जहाँ भी हो, कहीं भी हो, नाम जपते रहो, उससे सब आपका व्यसन छूट जाएगा और धीरे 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 आपका मन लगने लगेगा भगवान में भी।
जी।
और वो बोले थे कि कहीं भी जाओ या Vrindavan भी आओ, कम से कम तीन रात गुजारो। तो हमारा आज चौथा तीसरा रात हो गया, कल चौथा दिन होगा।
जी जी।
और उन्हीं की कृपा से हम बहुत अच्छा लगा, बहुत सुकून मिला, बहुत सुकून मिला।
कैसा लग रहा है यहाँ पे आप? जी। कुछ कहना चाहते हैं?
हाँ, एक्चुअली महाराज जी ने जैसे एक मैंने क्लिप देखा था, उसमें एक कहा था कि कि जैसे अगर आप अमृत पीते हैं तो अमृत किसी भी भाव से पिए हैं, आप खुद पिए या कोई पिला दे, ज़बरदस्ती पिला दे, उसका असर वैसे रहता है।
जी। बिल्कुल। जी जी। पड़ता ही है।
जैसे जहर पीते हैं या कोई जहर पीता है तो खुद पी ले या कोई खिला दे तो उसका जहर का जहर रहता है।
जी।
उसी तरह से नाम जप का भी चाहे आप कैसे भी कराओ, you should, आपको स्टार्ट करना है।
जी। ji.
मतलब ये नहीं कि लाइक हम सोच रहे हैं कि कब करेंगे क्या करेंगे, आपको बस स्टार्ट करना है, तो वो अपने आप ही असर आपको दिखना शुरू हो जाएगा।
जी।
तो वो मुझे लाइक पहले मैं नहीं करता था, बट जब मैं जब स्टार्ट किया है उससे काफ़ी कुछ परिवर्तन ज़िंदगी में देखने को मिला है।
जी। जी।
मन काफ़ी शांत हो गया है, ठहराव आ चुका है। और दूसरी बात है कि नाम के प्रति जुड़ाव जुड़ाव होना बहुत ज़रूरी है। वो अब वो धीरे धीरे वो जो भाव आ रहा है, भाव आता है वो डेवलप हो रहा है।
जी।
तो ये काफ़ी मुझे अच्छा लगा, मतलब एक, एक अलग ही अनुभूति मुझे यहाँ पर हो रही है।
जी।
राधे राधे जी।
राधे राधे।
कहाँ से आए आप?
हम गुजरात अहमदाबाद से आए हैं।
आप
अहमदाबाद गुजरात से।
आ, क्या करते हैं आप वहाँ पर?
कपड़े का काम है, क्लॉथिंग।
आपका?
इलेक्ट्रिक का काम है हमारा।
तो महाराज जी का सत्संग भी सुनते हैं आप?
हाँ जी, सुनते हैं।
हाँ, मैं भी सुनता हूँ।
कितने महीने से महाराज जी का लगभग सत्संग सुन रहे हैं?
नौ दस महीनों से।
अच्छा, तो नौ दस महीने में जीवन में क्या क्या चेंजेस आया अभी तक?
मेरे जीवन में काफ़ी चेंजेस आए। पहले गुस्सा बहुत आता था, अभी गुस्सा आना बंद हो गया।
जी
नाम जप करता हूँ एनी टाइम। और पहले नॉनवेज वगैरह सब खाता था, अभी बंद कर दिया है।
जी। तो जब आपने फर्स्ट टाइम महाराज जी का सत्संग सुना था तो महाराज जी के सत्संग में ऐसा क्या खास बात लगी जिसके कारण आपको लगा कि महाराज जी का सत्संग सुनना चाहिए और इससे जीवन में काफ़ी चेंजेस आ सकता है?
महाराज जी ने समझाने का जो था वो बहुत, और जो लगता था मेरे मन में जो भी क्वेश्चन आते हैं वो सत्संग सुनने से उनका निराकरण ऑटोमेटिकली हो जाता है। जो सवाल होते थे वो सत्संग के थ्रू ऑटोमेटिक अपने आप मेरे को रास्ता मिल जाता था उसका।
जी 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 जी। आपके लाइफ में क्या क्या चेंजेस आया अभी तक?
मेरी लाइफ में बहुत चेंज है। मैं जैसे कोई कोई प्रश्न होता था भाई आज लाइफ में कोई नहीं भाई कुछ होता था ना भाई अभी ये इस इसका रास्ता क्यों नहीं निकलता है, तो महाराज जी का सत्संग सुनते रहते थे, लगता सुना पहले भी था, फिर से सुनते थे तो उसका निवारण निकल जाता था भाई हाँ नहीं ये हुआ था तभी ऐसा हो रहा है।
जी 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 जी। तो महाराज जी का किन बातों ने महाराज जी के आपको आकर्षित किया?
बहुत सी बात हो गई, जैसे हम लोग हम लोग से कोई बुरा कर रहा है तो हम लोग उसके साथ भी बुरा करने की कोशिश करते हैं, वो कट मतलब उसका बदले की भावना वो हम हमने अभी छोड़ दी है।
जी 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 जी
अभी नहीं उसने गलत किया है तो जाने दो, अभी उसका कर्म है।
जी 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 जी
वो महाराज जी हमको बता रहे कर्म उसका कर रहे हैं, हम लोग जो अभी काट रहे हैं या हम हमारे से अच्छा हो रहा है या बुरा हो रहा है, वो हमारा कर्म ही है।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
वो, वो सब हम लोग सत्संग में सुन सुन के भी थोड़ा प्रेरित हुए हैं।
तो जीवन में महाराज से जुड़कर कैसी आनंद की अनुभूति हो रही है आपको?
बहुत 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 बहुत। जैसे अभी हम लोग दो दिन से इनका वेट कर रहे हैं, मतलब ऐसा आज तक वेला भी हम लोग किया नहीं है भाई, इतना कष्ट लेके यहाँ पे बैठना, सुबह सुबह के सुबह हम वेट कर रहे हैं, हम लोग यहाँ तक आए हैं, तो मतलब वो अंदर से शक्ति आ रही है, वो सब अंदर।
जी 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 जी। फर्स्ट टाइम आ रहे हैं क्या Vrindavan?
हम लोग Vrindavan पहले आए थे महाराज जी से मिलने के लिए, पर नहीं हुआ उस टाइम।
अच्छा।
अब पूरा प्रोसेस समझ के गए, फिर से आए हम लोग और फिर फिर से हमने ये।
जी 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 फर्स्ट टाइम आ रहे हैं, कैसा लग रहा है?
मेरे भी रिसेंटली पंद्रह बीस दिन ही मेरे टेंशन, बहुत टेंशन था, तो रात को तीन बजे तक वीडियो सत्संग सुन रहा था।
जी
तीन बजे तक के बाद मैं सोया, फिर चार बजे बाबा जी ने मेरे को सपने में दर्शन दिया साक्षात।
जी जी। अच्छा।
भाई मेरे को इतना तीन बजे भी तड़प हो रही थी कि कल सब कुछ काम छोड़ के कल परसों ही मैं दर्शन करने जाऊँ।
जी जी
सत्संग सुन के चार बजे पाँच बजे फिर मैं सोया। उसके बाद बाबा जी दर्शन में आए, मैं कुटिया में बैठा हूँ, दर्शन कर रहा हूँ उनके साक्षात।
जी जी जी।
बहुत प्रेरित हुआ उससे।
राधे राधे जी।
राधे राधे जी।
कहाँ से आए आप?
लुधियाना से जी।
अच्छा, क्या करते हैं आप लुधियाना में?
मेरा कंस्ट्रक्शन का काम है और कंस्ट्रक्शन इंटीरियर्स का काम है, मैं वो करता हूँ जी।
तो महाराज जी का सत्संग कितने महीने से लगभग सुन रहे हैं आप?
छः से सात महीने तकरीबन हो चुके हैं अभी।
छः से मैं सात महीने से सुन रहे हैं। तो जीवन में महाराज जी के सत्संग से ऐसा क्या क्या परिवर्तन आया आपके?
जीवन में काफ़ी कुछ परिवर्तन आया। पहले तो सहज रहना, निम्रता और अपने आप में एक दृढ़ निश्चय के भगवान के प्रति एक प्रेम को कैसे और बढ़ाया जा सकता है और उसको कैसे अपना के भी जीवन को मतलब आगे लेके जाया जा सकता है, ये सारी चीज़ें सीखने को मिली। पहले क्योंकि यही होता था कि नहीं बस काम काम काम, बट महाराज जी के सत्संग के बाद ये समझ में आया कि नहीं, इन दोनों चीज़ों को हम साथ में इकट्ठा लेके जा सकते हैं आगे।
जी। तो महाराज जी की क्या क्या बातें आपको सबसे प्यारी लगती है?
सबसे पहली चीज़ तो यही है, महाराज जी खुद ही बहुत प्यारे हैं।
जी जी
और दूसरी बात यह है कि उन्होंने कभी भी धर्म में वो फ़र्क नहीं देखा। जैसे मैं भी एक सिख बैकग्राउंड से हूँ, तो मतलब वो चीज़ ना फील नहीं हुई कभी कि महाराज जी कहते हैं कि नहीं नहीं आप ऐसे करो वैसे करो, वो धर्म नहीं है।
जी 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 जी
मतलब वो चीज़ के उसके साथ उन्होंने जुड़ना सिखाया, उसके साथ भी इस चीज़ को कैसे हम अपना सकते हैं, वो चीज़ को जुड़ना सिखाया, वो चीज़ मेरे को सबसे ज़्यादा अच्छी लगी।
बिल्कुल। जी जी। तो महाराज से पहली बार आप यूट्यूब से जुड़े थे या किसी सोशल मीडिया के थ्रू जुड़े?
नहीं, यूट्यूब से ही जुड़ा था। अब सबसे पहले मैंने इंस्टाग्राम पे देखी थी, उसके बाद फिर मैंने फॉलो करना स्टार्ट किया एंड टिल now बस अब उन्हीं के ही सत्संग चल रहे होते हैं।
जी जी जी। तो आप पहली बार आ रहे हैं क्या?
जी, यहाँ पे महाराज जी को मिलने पहली बार आया हूँ।
अच्छा,
पहले Vrindavan तो मैं दो तीन बार पहले आ चुका हूँ।
तो कैसा लग रहा है यहाँ पे आके, जानते हैं कि महाराज श्री भी आने वाले हैं?
बहुत अच्छा एक एक्साइटमेंट है और उनको मिलने की बस एक वो खींच अब हो रही है।
राधे राधे जी।
राधे राधे।
कहाँ से आए आप?
जी बनारस से आए हैं।
बनारस से। आप आ, क्या करते हैं आप बनारस में?
इंदौर से।
जी हम इंजीनियर हैं।
इंजीनियरिंग।
हाँ।
आप?
ऑटो चलाता।
अच्छा, तो महाराज जी का सत्संग भी सुनते साथ में?
हाँ, मन में राधा राधा जपता हूँ और रोज महाराज जी के सत्संग सुनता हूँ। और सुबह से पाँच बजे उठ के राधा राधा राधा। और पहले छः सात महीने से सुन रहा हूँ। पहले मांस खाता था, मांस छोड़ दिया है।
माता पिता में भगवान देखता हूँ और सत्य की राह पे चलता हूँ।
जी। अच्छा, अ, आपकी लाइफ में महाराज जी के सत्संग से क्या क्या चेंजेस आए अभी तक?
मन शांत हो गया मेरा। महाराज का जब से सत्संग सुन रहा हूँ, मेरा जो क्रोध है वो भी कम हो गया है और दूसरों के प्रति अब परोपकार की भावना भी से देखता हूँ और दूसरों का मदद करने की कोशिश करता हूँ और मतलब टोटल जो एक लाइफ का एक पर्पस मिल गया है।
जी। जी। जी जी।
जी।
अ, तो फर्स्ट टाइम महाराज से कैसे जुड़े आप?
मैं विराट कोहली और अनुष्का मैडम के वजह से जुड़ा हूँ।
अच्छा।
तो वो, वो पहले फर्स्ट टाइम गुरुजी पास आए तो मैंने देखा कि ऐसे कौन से गुरुजी है जो क्रिकेटर जा रहे हैं, तो उनको देखा तो जब से मैं गुरुजी से जुड़ा तो जब से अभी सात महीने हो गए, जब से अभी तक जुड़ा हूँ।
जी। जी। तो आपके लाइफ में, आपके जीवन में क्या क्या परिवर्तन आया अभी तक महाराज जी के सत्संग से?
मन शांत रहता है और कुछ अब संसार से लेना देना, राधा राधा राधा, जब भी सुबह खड़े होके राधा, मन में भी राधा राधा, ऑटो चला रहे हैं राधा राधा।
तो महाराज जी की क्या क्या बातें सबसे अच्छी लगी जिसके कारण आप महाराज जी का सत्संग सुनना स्टार्ट किया?
महाराज जी का नाम जपना, सुबह सुबह जो भी करना है नाम जप करके जो भी प्राप्त करना है, राधा राम माता पिता में भगवान देखना है और सबको किसी की निंदा नहीं करना और सत्य की राह पे चलना है।
जी। जी जी जी। जी अ, महाराज जी की जब आपने पहली बार सत्संग सुना तो किन बातों ने इतना आकर्षित किया आपको?
ये उनकी जो मैं एकांतिक सुना था पहली बार उनका, तो उनकी जो एकांतिक थी वो सारी हमारे से रिलेटेड थी।
जी जी। जी।
तो उसमें जो भी क्वेश्चंस थे वो लोग क्वेश्चन पूछ रहे थे वो हमारे से रिलेटेड था। तो मुझे काफ़ी मतलब उत्तर मिल रहे थे उस क्वेश्चंस के।
जी। जी।
तो मुझे ये लगा कि ये मतलब मेरे लिए है और फिर मैं उधर से जुड़ा था महाराज जी के साथ।
जी जी।
जी सर।
राधा राधे जी।
राधे राधे जी।
कहाँ से आए हो आप?
हम दिल्ली से आए हैं।
हम फरीदाबाद से आए हैं।
अच्छा, क्या करते हैं आप दिल्ली में?
हम जॉब करते हैं गुड़गांव में ऑडिट में।
अच्छा, आप
मैं भी सेम ऑडिटिंग फर्म में जॉब करता हूँ।
कितने महीने से महाराज जी का सत्संग सुन रहे हो लगभग?
मुझे अभी लगभग एक महीना हुआ सत्संग सुनते हुए। हाँ जी।
एक महीने। तो अ, पिछले एक महीने में अ, ऐसा क्या हुआ जिसके कारण आप महाराज जी के प्रति इतना आकर्षित हुए?
जैसे मैंने उनकी वीडियोस देखी काफ़ी, यूट्यूब पे भी देखी, टीवी पे भी देखी, तो काफ़ी प्रेरणा मिली, पॉजिटिविटी आई लाइफ में हर काम को लेके।
जी।
और ये भी सीखा मैंने कि हमें कभी फल की चिंता नहीं करनी चाहिए, बस अपने कर्म भी करते रहने चाहिए, उस पर फोकस करना चाहिए और नेगेटिव एनर्जी से दूर भागना, क्योंकि उससे कुछ नहीं रखा, हमें पॉजिटिव चीज़ों पे ही फोकस करना चाहिए अपनी लाइफ में।
जी। जी जी। जी। जी जी। अ, आपके लाइफ में क्या क्या चेंजेस आए महाराज जी के सत्संग से?
मैं महाराज जी को सबसे पहले तो पिछले छः सात महीनों से सुनता आ रहा हूँ और जिससे मतलब मेरी लाइफ में काफ़ी बदलाव आया है। सबसे पहले तो जैसे महाराज जी की बातें मतलब एकदम से मन में बस जाती हैं। जैसे कल रात ही हमने उनके दर्शन किए सामने से पहली बार जीवन में, तो वो दृश्य अभी तक हमारे दिमाग में छपा हुआ है कि मतलब कोई इंसान या कोई प्रभु मतलब दिखने में कैसे हो सकते हैं। तो सबसे पहले तो ये सीखा हमने महाराज जी से कि जीवन में चाहे कैसे भी उतार चढ़ाव आए, आपको हमेशा सक्षम रह के खड़ा होना है हर परिस्थिति में, चाहे कुछ भी हो, आपको हिम्मत नहीं हारनी है। जो भी होगा आप बस कर्म करो, फल की चिंता मत करो, एट the end जो होगा उसको तब की तब देख लेंगे।
फर्स्ट टाइम आ रहे हैं आप लोग?
हाँ जी, हम पहली बार आए हैं Vrindavan.
राधे राधे जी।
राधे राधे जी।
कहाँ से आए आप?
मैं फरीदाबाद से आया हूँ।
क्या करते हैं आप वहाँ पर?
मैं हॉस्पिटल में जॉब करता हूँ।
तो अराउंड कब से महाराज श्री को फॉलो कर रहे हैं आप?
छः सात महीने से मैं फॉलो कर रहा हूँ महाराज जी को। मैंने इंस्टा रील पे फर्स्ट पे फेसबुक पे जिनकी जब से मेरे वीडियोस देखी हुई है तो मुझे काफ़ी इंटरेस्ट इंटरेस्ट आया वीडियोस देखने में।
कुछ चेंजेस आए लाइफ में?
काफ़ी चेंजेस है जब से मेरे वीडियोस देखी, काफ़ी उस टाइम से काफ़ी चेंजेस आए हुए हैं। कुछ जो लाइफ का जिस मैं ट्रैक पे चल रहा था तो वीडियो दे वीडियोस देखने के बाद मैंने देखा कि जो ट्रैक गलत है, तो मैंने फिर दे और चीज़ों को इम्प्रूव किया अपने आप में वीडियोस देख देख के, फिर मैंने यहाँ पे आने का फैसला किया।
तो महाराज जी के क्या क्या बातें सबसे अच्छी लगी जिसके कारण आप महाराज जी के प्रति इतना आकर्षित हुए?
बहुत सारी बातें हैं उनकी, बहुत सारे कहने को उनके कहने का वो है सवाल, जैसे हम कोई किसी और ट्रैक पे चल रहे हैं, हम कुछ कर कुछ हो रहे हैं जो कि हमें कुछ पता नहीं कि हम क्या कर रहे हैं, हमें सही है गलत है। जैसे इनकी वीडियोस में मैंने देखा सुना कि क्या क्या सही है क्या गलत है, तो उसके हिसाब से मालूम पड़ा कि हमें क्या करना चाहिए लाइफ में, तो उसी के हिसाब से फिर मैं यहाँ तक पहुँचा।
फर्स्ट टाइम आ रहे हैं क्या?
हाँ, मेरा फर्स्ट टाइम है।
कैसा लग रहा है जानते कि महाराज जी आने वाले हैं?
बहुत अच्छा लग रहा है, बहुत एक्साइटेड है आने के लिए।
राधे राधे। राधे राधे जी।
राधे राधे जी।
कहाँ से आए आप?
दिल्ली से।
आप?
दिल्ली से।
आ, क्या करते हैं आप दिल्ली में?
दिल्ली में फैक्ट्री है मेरी वॉइस बैंड की।
आप?
मैं दिल्ली पुलिस में हूँ।
तो महाराज जी का सत्संग सुनते हैं?
जी बिल्कुल।
कितने महीने से लगभग सुन रहे हैं?
ये छः महीने से ज़्यादा हो गए।
अच्छा, तो महाराज जी के सत्संग में सबसे क्या खास बात लगी जिसके कारण आप महाराज जी के सत्संग सुनने लगे?
इनकी खास बात ये लगी कि इनके जो प्रवचन हैं वो सबसे अलग है।
जी। जी जी जी।
वैसे तो और गुरुजी भी हैं, वे भी प्रवचन देते हैं, उनके भी अच्छे हैं, लेकिन इनके कुछ अलग ही हैं जो अंदर तक दिल को छूते हैं।
जी जी जी। जी जी। तो आ, कुछ परिवर्तन आए आपके अभी तक?
जी बिल्कुल परिवर्तन आया।
क्या क्या परिवर्तन?
परिवर्तन ये है कि पहले तो मैं किसी की मानता ही नहीं था।
जी जी जी।
अब मैं धीरे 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 करके जैसे प्रवचन सुनते सुनने शुरू किए तो मैं राधा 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 बस ये करने शुरू कर दिया मैंने।
जी जी। अच्छा, जब करते हैं राधा नाम।
जी जी जी।
जी, आ, आप के जीवन में क्या क्या परिवर्तन आया अभी तक?
जी मैं पहले बहुत गुस्सा करता था, बात बात पे चिढ़ जाता था, अशांत रहता था दिमाग।
जी। जी।
जब से गुरुजी का दो महीना तीन महीने हुए वीडियो देखते हुए, लेकिन परिवर्तन जो है वो महीने दो महीने में ही आया है मेरे।
अच्छा, तो आ, महीने दो महीने में क्या क्या चेंजेस आए अभी तक?
मेरे मैं बोल रहा हूँ ना आपको कि मेरे बहुत ज़्यादा गुस्सा आता था, मेरे को बात बात पे चिढ़ जाता था जैसे, और अचानक कुछ दिमाग में परेशानी आ जाती थी, लोड आ जाता था, इसलिए अब वो एकदम ठहराव हो गया, एकदम शांत हो गया दिमाग।
जी। जी जी जी। जी। तो महाराज जी की क्या क्या बातें सबसे अच्छी लगी जिसके कारण महाराज जी के प्रति इतना आकर्षित हुई आप?
महाराज जी का जो महाराज जी ने बोला, खाली मैं बोलता हूँ कि खाली राधा नाम जप करके देखो आप, खाली बस वो राधा नाम जप मैंने करके देखा है तो उससे मेरे को अंदर बहुत चेंजिंग हो गए।
जी। राधे राधे जी।
राधे राधे जी।
राधे राधे।
कहाँ से आए आप?
मैं औरैया से
अच्छा, क्या करते हैं आप?
मैं सर्विस करता हूँ।
तो महाराज जी का सत्संग भी सुनते हैं?
जी हाँ, लगभग एक दो महीने से तो सुन ही रहा हूँ।
कितने महीने से सुन रहे हैं?
और जी, और काफ़ी ऊर्जावान रहता हूँ, उनका जो भी प्रवचन सुनता हूँ काफ़ी मोटिवेटिव होते हैं।
एक दो महीने से। अच्छा। जी।
मतलब कभी कभी नेगेटिव कोई एनर्जी होती है वो भी पॉजिटिव में बदल जाती है।
जी।
जी।
अच्छा, तो अ, अभी एक दो महीने में कुछ परिवर्तन आया जीवन में?
जी बिल्कुल आया है। उसी परिवर्तन के तहत ही मैं मतलब आज यहाँ आया हूँ।
जी जी जी।
वैसे आया तो कई बार हूँ, लेकिन आज का जो मत है कि महाराज जी के दर्शन करने ही करने हैं।
जी।
जी।
तो क्या क्या चेंजेस आए लाइफ में आपके?
सबसे बड़ा है पॉजिटिव एनर्जी, जो कि मतलब है, है पॉजिटिव एनर्जी जो आगे भी कंटिन्यू रहती है, और पॉजिटिव एनर्जी होती ही इसलिए है कि जी।
जी। जी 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 जी। तो फर्स्ट टाइम कैसे जुड़े महाराज से आप?
वीडियो देख देख के यूट्यूब पे।
यूट्यूब में। तो जब आपने पहली बार महाराज जी का वीडियो देखा तो महाराज जी की क्या बातें सबसे अच्छी लगी जिसके कारण आप महाराज जी का सत्संग सुनने लगे?
एक्चुअली महाराज जी का जो एक आउटसाइडर से पता लगा कि महाराज जी का जो हेल्थ इश्यू है, और इतने लॉन्ग टर्म हेल्थ इशू होने के बावजूद भी महाराज जी इतने एनर्जेटिक हैं, तो वो सारी चीज़ पॉजिटिव मोड में गई है।
जी जी जी। बिल्कुल।
जी।
जी जी। आप कहाँ से आए जी?
मैं कानपुर से आया हूँ।
अच्छा, क्या करते हैं आप कानपुर?
मैं जॉब करता हूँ।
तो महाराज जी का सत्संग भी सुनते हैं?
हाँ, सुनने लगा था मैं। एक्चुअली मेरी माता जी सुनती थी।
जी। कितने महीने से सुन रहे हैं लगभग?
तो छः सात महीने हो गए। और हाँ, चेंजेस आए हैं काफ़ी ज़्यादा।
अ, अभी तक कुछ चेंजेस आए आपके लाइफ में?
एक ठहराव आया है।
हाँ।
और जैसे कि जैसे बोलते हैं कि हर समस्या का समाधान सिर्फ राधा नाम है, तो बोलने के साथ साथ लिखना भी चालू कर दिया है।
जी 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 जी
एक घंटे का समय निकाल के अपने चौबीस घंटे के नियमानुसार वाली पद्धति में।
जी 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 जी। तो महाराज जी की क्या क्या बातें सबसे अच्छी लगती है आपको?
महाराज जी के बहुत सारी बातें हैं जो अपने जीवन में बहुत अच्छी लगती हैं, जो कभी नहीं सुनी थी और ना कि इतना टाइम रहता है उसमें हम सुन सकें, लेकिन मेरी माता जी ने जब उनका सत्संग सुना और उन्होंने मेरे को भी मोटिवेट किया कि कभी इनसे सुना करो, तो खाली समय में जो भी मिलता है तो महाराज जी का सत्संग ही सुनते हैं और बड़ा ही अच्छा लगता है।
जी जी जी।
बिल्कुल।
आप कहाँ से आए जी?
राधा वल्लभ श्री हरिवंश, मैं डिस्ट्रिक्ट बदायूं से आया हूँ।
अच्छा, आ, पहली बार आ रहे हैं आप?
नहीं, वैसे तो मैं महीने में जब श्री जी की कृपा होती है तो दो बार तीन बार दर्शन करने बिहारी जी की जरूर आता हूँ।
अच्छा, तो कब से महाराज जी का सत्संग सुन रहे हैं?
महाराज जी का सत्संग पिछले दस महीने से।
दस महीने से। तो पिछले दस महीने में जीवन में क्या क्या परिवर्तन आया आपके?
जीवन में सबसे पहली बात यह है कि हर व्यक्ति में मुझे ईश्वर नज़र आता है और किसी मोह जो है वो एकदम बिल्कुल बंद ही है, जो है वो सब राधा ही राधा।
जी जी जी। बिल्कुल। जी जी जी। तो अ, महाराज जी की क्या क्या बातें सबसे अच्छी लगती है आपको?
किसी से झगड़ा मत करो, जो भी है जो आपके पास है उसमें बस संतुष्ट रहो।
जी
मेरे पिताजी पिछले बीस सालों से कंटिन्यू आ रहे हैं, वो ट्रेन से बस से।
जी
आज भगवान की ईश्वर राधा रानी कृपा से गाड़ी है, सारा कुछ है घर पे।
जी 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 जी।
तो बस।
कैसा लग रहा है जैसे कि जानते कि महाराज जी आने वाले हैं?
एक अलग से अनुभूति होती है, जैसे ईश्वर की मिलन की तृप्त जो मीरा जी को तृप्त होती है, सेम वैसे ही तृप्ति हो रही है।
जी जी जी।